नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके। आज का विषय बाथरूम का गीलापन। बाथरूम गीला रहने का और रखने का किस्मत कनेक्शन। गीला बाथरूम कैसे आपके भाग्य को प्रभावित करता है, कैसे आपके दुर्भाग्य को, बुरे भाग्य को बढ़ाता है, यही आज का हमारा विषय है और बहुत लॉजिकली हम आपको बताएंगे। मित्रों, इन जनरल बात करें तो बाथरूम का अर्थ आज के शहरी परिवेश में ऐसी जगह से है जहां पर हम मल त्याग, मूत्र त्याग करते हैं और स्नान करते हैं। पाँच सात प्रतिशत लोग ऐसे भी होंगे जहां पर मल मूत्र के लिए अलग स्थान होगा और स्नान के लिए अलग होगा, मतलब pot seat, latrine toilet seat अलग होगा और फाउंटेन, फव्वारा, टोटी पानी नहाने के लिए स्नानागार अलग होगा। पाँच सात परसेंट ऐसे भी फैमिलीज होगी, जगह बड़ा होगा तो अलग अलग। जैसे हम लोग के जो पीछे जो हम लोग का घर था वहाँ पर दोनों अलग अलग जगहें थी। अभी भी गांव वाले जगह पर भी बाथरूम और स्नान के लिए अलग अलग है। तो जहाँ जैसी सुविधा, जैसा जहाँ जगह है। इन जनरल शहरी परिवेश में टॉयलेट सीट और स्नान एक ही जगह होता है। कुछ जगहों पे शीशा या कर्टन से पार्टीशन कर देते हैं। अभी हम दोनों जगहों को लेकर के चल रहे हैं जो कॉमन है, जो मोर देन 97% है। ऐसी जगह है जहां से कुछ गंदी स्मेल आए, जहां से कुछ बदबू आए, मलमूत्र की महक आए, गंदी महक, गंदी स्मेल आए, ऐसी जगह पर पीड़ित शनि होता है। Full stop, full stop. जाहिर सी बात है, अगर वहां मलमूत्र त्याग होगा तो आप कितना भी परफ्यूम या फिर कुछ भी वहां पर फ्रेगनेंसेस के लिए डाल के रखें, लेकिन इतनी सफाई तो नहीं हो पाएगी क्योंकि वहां पर लगातार कंटिन्यू यूज़ होता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि गंदी महक आएगी। तो अगर हम देखें तो in general bathroom is equal to पीड़ित शनि।
चीजें क्लियर। अब अगर आप उसको गीला रखेंगे तो चंद्रमा उसके साथ जुड़ जाएगा। और मित्रों, शनि चंद्र मिलकर के किस योग का निर्माण करते हैं? विष योग। यद्यपि कुछ प्रकारांतर से हमने इसको अमृत योग भी कहा है, बहुत फायदा भी देता है, लेकिन जनरली ये अच्छा नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये हमारे मन को मलिन करता है, दूषित करता है। तो उस जगह शनि चंद्र की युति हो जाती है। अब जो भी वहां वक्त बिताएगा, बैठेगा, तो शनि चंद्र का प्रभाव उसके ऊपर नकारात्मक वे में बढ़ना शुरू हो जाएगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। जब बढ़ेगा तो कुछ बहुत बुरा होता है। पीड़ित शनि और चंद्र की युति कुछ दोष, बहुत जल्दी जल्दी अप्रिय समाचार, कोर्ट कचहरी, लड़ाई झगड़े, रोगों पर धन का खर्च आदि बढ़ा देता है। लिहाजा जन्मांक में शनि और चंद्र की स्थिति भी देख लीजिएगा। पीड़ित होगा तो ही बाथरूम आपका हरदम गीला रहेगा, चाहे पानी टपकने से हो या फिर आप वाइपर से उसको साफ ना करते हो नहाने के बाद। भाई पानी छोड़ देंगे, दस घंटे में सूखेगा, और अगर फिर कोई यूज कर लिया तो सूखबे नहीं करेगा। और वाइपर से आप थोड़ा सा उसको साफ कर देंगे, पानी खींच देंगे तो दस मिनट में सूख जाएगा। एग्जॉस्ट चला देंगे, दस मिनट में सूख जाएगा। इसलिए बाथरूम गीला नहीं रखना चाहिए, अन्यथा आपका दुर्भाग्य बढ़ जाएगा। शनि, शनि और चंद्र प्रभावित होंगे, पीड़ित हो जाएंगे, विष योग का निर्माण होगा और तमाम तरह के दोष पैदा करेगा। आपके घर में चार लोग हैं, दो लोगों की कुंडली में शनि चंद्रमा में संबंध मिलेगा। अगर आप बाथरूम गीला रखते हैं, देख लीजिए उठा करके।
देख लीजिए उठाकर। तो भविष्य में आइंदा से बाथरूम को बिल्कुल सूखा रखें, गीला कतई ना रखें और खुशबूदार रखें। आप बाथरूम को जितना नीट एंड क्लीन रखेंगे और जितना ड्राई रखेंगे, सूखा रखेंगे और जितना खुशबूदार रखेंगे फ्रेगनेंसेस से, भाई जब देखिए साफ सफाई अच्छी रहेगी, धुलाई डेली होगी तो 100% बदबू नहीं आएगा। अगर संभव है तो अलग-अलग रखें, टॉयलेट सीट अलग हो और स्नान करने के लिए अलग जगह हो, अगर संभव है, भगवान ने इतना जमीन दिया है तो ये सबसे बेस्ट होता है। अब वो दिशा उशा में हम जाएंगे तो बहुत बड़ा विषय हो जाएगा, हमने ज्योतिष को ही पकड़ के रखा है। तो ये देख लीजिएगा आप, इसे कर लीजिएगा, आपके लिए बेहतर होगा। सूखा रखें, इससे आपका शनि चंद्र बेहतर होगा और भाग्य में बेतहाशा वृद्धि होगी। Thank you so much आपके प्यार के लिए। अनुमति चाहेंगे, अपना प्यार यूं ही हमारे साथ बना के रखिएगा और खुश रहिए, हमेशा हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you, नमस्कार, श्री राधे।